Good morning everyone, welcome to civil services study practice set number ये 242 है। ये सीरीज़ यूपीपीएससी पीसीएस के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम currentaffairs के प्रश्नों पर और सितंबर मंथ की इसमें करंट होगी। तो सारे के सारे प्रश्न एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। बाकी इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं Paid Telegram Group से ज्वाइन होकर। तो क्वेश्चन नंबर वन है, हाल ही में भारत सरकार ने अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर का नाम, नया नाम क्या रखने का निर्णय लिया है? और नाम चेंज कर दिया है। क्या होगा? श्री चंद्रनगर, श्री देवपुर, श्री विजयपुरम, श्री आनंदपुरम। बताइए। पहले भी नाम चेंज किए गए हैं। पोर्ट ब्लेयर का नाम चेंज करके कर दिया है श्री विजयपुरम, ऑप्शन नंबर सी। तो भारत सरकार ने अंडमान निकोबार, जो कि भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है, उसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर का नाम बदलकर श्री विजयपुरम कर दिया है। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने तेरह सितंबर 2024 को अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर इसकी घोषणा की। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। तेरह सितंबर 2024 को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने किस भारतीय हल्के टैंक का सफलतापूर्वक प्रारंभिक ऑटोमेटिव परीक्षण किया है? ऑटोमोटिव परीक्षण किया। यही वो टैंक है। इस टैंक का नाम क्या है? ये पानी में भी चल सकता है। इस टैंक का नाम है जोरावर। तेरह सितंबर 2024 को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने भारतीय लाइट टैंक जोरावर का सफलतापूर्वक प्रारंभिक ऑटोमोटिव परीक्षण किया। इस टैंक में जो है मजबूत कवच लगा है और यह जो टैंक है ज़मीन पर 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकता है, जो कि एक टैंक के लिए काफ़ी है, बहुत ज़्यादा है। यह टैंक पानी में भी चल सकता है और इस टैंक को विकसित करने में Larsons and Larsen and Toubro limited ने भी सहयोग किया है। और ये जो लार्सन एंड टुब्रो कंपनी है, ये एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है, भारत की एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है। इसका मुख्यालय मुंबई में है और विश्व के अनेक देशों में कार्यरत है ये, और इसके कार्यालय और कारखाने पूरे विश्व में फैले हुए हैं। कंपनी के चार प्रमुख व्यापारिक क्षेत्र हैं: प्रौद्योगिकी में, अभियांत्रिकी में, निर्माण में और उत्पादन में।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, तेरह सितंबर 2024 को पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने तीसवें विश्व ओजोन दिवस के अवसर पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया। कहाँ किया? नई दिल्ली में। तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने तेरह सितंबर 2024 को नई दिल्ली में तीसवें विश्व ओजोन दिवस के मौके पर एक अंतर एक कार्यक्रम का आयोजन किया। विश्व ओजोन दिवस की अगर थीम पूछ ले, देखिए सोलह होना चाहिए यहाँ पर, सोलह सितंबर को मनाया जाता है ना विश्व ओजोन दिवस। विश्व ओजोन दिवस 2024 की अगर थीम पूछ ले तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जलवायु कार्यवाही को आगे बढ़ाना, ठीक है, थीम याद रखिएगा। और विश्व ओजोन दिवस प्रत्येक वर्ष 16 सितंबर को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। ग्यारह से तेरह सितंबर 2024 के मध्य आयोजित तीन दिवसीय सेमिकॉन इंडिया 2024 सम्मेलन की थीम क्या थी? तीन दिवसीय सेमिकॉन इंडिया 2024 की theme shaping the semiconductor future, ठीक है, shaping the semiconductor future, Semicon India shaping the semiconductor future, इस तरह से रिलेट करके याद रख लीजिए। तो शेपिंग द सेमीकंडक्टर फ्यूचर विषय पर 11 से 13 सितंबर तक सेमिकॉन इंडिया 2024 का आयोजन किया गया। यह तीन दिवसीय सम्मेलन भारत की सेमीकंडक्टर रणनीति और नीति को प्रदर्शित करेगा, जिसका उद्देश्य भारत को सेमीकंडक्टर के लिए एक वैश्विक केंद्र बनाना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ग्यारह सितंबर 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने वर्षों के लिए 2000 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ मिशन मौसम को मंजूरी दी है? मिशन मौसम 2000 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ कितने वर्ष के लिए? दो वर्षों के लिए। 2000 करोड़ रुपए दो वर्ष, आसान रहेगा याद करने में। तो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अगले दो वर्षों के लिए 2000 करोड़ रुपए के खर्च के साथ मिशन मौसम को मंजूरी दी। इस मिशन को पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय कार्यान्वित करेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ग्यारह सितंबर 2024 को केंद्रीय मंत्री राजीव रंजन ने राजीव रंजन सिंह ने नई दिल्ली में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की चौथी वर्षगांठ पर किस उद्देश्य से कई पहलों और परियोजनाओं का शुभारंभ और अनावरण किया?
मत्स्य पालन क्षेत्र में बदलाव लाने हेतु। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। सीधे सीधे याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, ग्यारह सितंबर 2024 को नई दिल्ली में दूसरे अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन का आयोजन किस थीम के साथ किया गया? Second international Buddhist media conclave की थीम क्या है? टकराव से बचने और सतत विकास के लिए विचारशील संचार। ऑप्शन नंबर ए, टकराव से बचने और सतत विकास के लिए विचारशील संचार। तो 11 सितंबर 2024 को नई दिल्ली में आयोजित होने वाले दूसरे अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन का विषय था टकराव से बचने और सतत विकास के लिए विचारशील संचार। और इस सम्मेलन का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ और विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन ने किया था। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में किस जर्नल में प्रकाशित अध्ययन में यह दावा किया गया है कि सिद्ध सिद्ध औषधियों के संयोजन से किशोरियों में एनीमिया को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है? एनीमिया होता है शरीर में आयरन की कमी, ठीक है, लोहे की कमी। सिद्ध औषधियों के संयोजन से, भारत की है ये। Indian journal of traditional knowledge में ये दावा किया गया है, ऑप्शन नंबर ए। देखिए, हाल ही में प्रकाशित एक अध्ययन के मुताबिक सिद्ध दवाओं के सेवन से किशोरियों में एनीमिया को कम किया जा सकता है। यह अध्ययन प्रतिष्ठित Indian journal of traditional knowledge में प्रकाशित हुआ और इस अध्ययन को PHI public health initiative के तहत किया गया था। आयुष मंत्रालय जो है भारत का, उसकी सार्वजनिक स्वास्थ्य पहल में सिद्ध चिकित्सा का अहम योगदान है। क्वेश्चन नंबर नाइन, इस्पात मंत्रालय ने 10 सितंबर 2024 को नई दिल्ली के नई दिल्ली के इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में किस विषय पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया? इस्पात मंत्रालय ने किस विषय पर एक कार्यक्रम, क्या हो सकता है वो विषय? Sustainability in steel refining industry practices या ग्रीन ग्रीनिंग स्टील सतत विकास के मार्ग, स्वच्छ जल प्रबंधन, नवीनतम तकनीकें, स्टील सेक्टर में green technology transforming the industry. इसका answer option number A sustainability, sorry option number B greening steel सतत विकास के मार्ग, ग्रीनिंग स्टील सतत विकास के मार्ग।
सीधा सीधा याद रखिएगा। इस्पात मंत्रालय ने 10 सितंबर 2024 को नई दिल्ली के इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में विषय है ग्रीनिंग स्टील सतत विकास के मार्ग कार्यक्रम का आयोजन किया। क्वेश्चन नंबर दस, तीन सितंबर 2024 को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नई दिल्ली में कौन सी योजना का शुभारंभ किया? इस योजना का नाम है स्टार्टअप एवं ग्रामीण उद्यमों के लिए कृषि कोष, ऑप्शन नंबर ए। तो केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण एवं ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने तीन सितंबर को पूसा नई दिल्ली में एग्रीश्योर फंड और कृषि निवेश पोर्टल का शुभारंभ किया। तो स्टार्टअप एवं ग्रामीण उद्यमों के लिए कृषि कोष का याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। तीन सितंबर 2024 को NDA commandant vice admiral Gurcharan Singh ने पुणे में राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के वायुसेना प्रशिक्षण दल में किस स्वदेशी रूप से विकसित सिम्युलेटर का उद्घाटन किया? इस सिमुलेटर का नाम याद रखिएगा, ये सिमुलेटर है सुपर डिमोना विमान सिम्युलेटर। क्या है? सुपर डिमोना विमान सिमुलेटर। तो सिमुलेटर से सुपर डिमोना विमान सिमुलेटर। भारतीय वायुसेना के सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट ने राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के लिए एक सुपर डिमोना विमान सिमुलेटर बनाया है। इस सिमुलेटर को बेंगलोर में तैनात किया गया है। इसका इस्तेमाल जो है वो कैडेट्स को उड़ान से जुड़ी बुनियादी बातें और वातावरण की जानकारी देने के लिए किया जाता है। इस सिमुलेटर में 135 degree field of view immersive display लगाया गया है, जिससे कैडेट्स के दृष्टि संबंधी अनुभव में सुधार होता है। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है, सुपर डिमोना विमान सिमुलेटर। पैरा ओलंपिक के ऊपर प्रश्न है, दो सितंबर 2024 को नितेश कुमार नितेश कुमार ने पैरा, पेरिस पैरा ओलंपिक 2024 में पुरुष एकल एस एल थ्री बैडमिंटन या men's single S L three badminton final में किस खिलाड़ी को हराकर गोल्ड मेडल जीता है, स्वर्ण पदक जीता है? नितेश कुमार ने जीता स्वर्ण पदक। मेंस सिंगल बैडमिंटन में किसको हराया? ग्रेट ब्रिटेन के डेनियल बेथेल को। यही अपने आप में प्रश्न इंपॉर्टेंट है। पेरिस पैरा ओलंपिक 2024 में पुरुष एकल एस एल थ्री बैडमिंटन में स्वर्ण पदक किस भारतीय पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी ने जीता है? नितेश कुमार। और किसको हराकर जीता? ब्रिटेन के डेनियल बेथेल।
तो बैडमिंटन खिलाड़ी नितेश कुमार ने Paris Paralympic men single के एस एल थ्री क्लास में गोल्ड मेडल जीता, स्वर्ण पदक जीता है। और नितेश ने दो सितंबर को खेले गए फाइनल मुकाबले में ग्रेट ब्रिटेन के डेनियल वेथेल डेनियल बेथेल को मात दी है इक्कीस चौदह से, अठारह इक्कीस से और तेईस इक्कीस से। और दोनों के बीच यह मुकाबला एक घंटे बीस मिनट तक चला। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, छः सितंबर 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गुजरात के सूरत में किस पहल का शुभारंभ किया? जल जीवन मिशन, कृषि सिंचाई योजना, स्वच्छ भारत अभियान 2.0 या जल संचयन जन भागीदारी। इस तरह के प्रश्न में जैसे कि जल जीवन मिशन तो पुराना ही है, इसको तो हटा दो, कृषि सिंचाई योजना भी पुरानी है, करंट अफेयर्स आप पढ़ते आ रहे होंगे तो। स्वच्छ भारत अभियान 2.0 भी नहीं है, इसका आंसर है जल संचयन जन भागीदारी। प्रधानमंत्री मोदी ने 6 सितंबर 2024 को सूरत में जल संचयन जन भागीदारी पहल की शुरुआत की। जल संचयन जन भागीदारी कार्यक्रम के तहत वर्षा जल संचयन को बढ़ाने और दीर्घकालिक जल स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए गुजरात में लगभग 24,800 वर्षा जल संचयन संरचनाओं का निर्माण किया जा रहा है। तो नाम याद रखिएगा, जल संचयन जन भागीदारी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पंद्रह प्रश्न ऐड हैं इसमें। चौदह सितंबर 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने महाराष्ट्र के किस जिले में विश्व शांति बुद्ध विहार का उद्घाटन किया? विश्व शांति बुद्ध विहार उद्घाटन किया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने, तो इम्पोर्टेंट हो जाता है, इम्पोर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में आ जाता है। ये किया है महाराष्ट्र के लातूर में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 14 सितंबर 2024 को महाराष्ट्र के लातूर जिले के उदगीर में विश्व शांति बुद्ध विहार का उद्घाटन किया। महाराष्ट्र लातूर जिला, ये इतना ही काफ़ी है। और यह विहार कर्नाटक के कलबुर्गी में स्थित बुद्ध विहार की प्रतिकृति है। और इस विहार के मुख्य प्रवेश द्वार को बिहार के सांची स्तूप से प्रेरित होकर बनाया गया है। और बिहार में गौतम बुद्ध की 520 किलोग्राम और 10.5 फुट ऊंची प्रतिमा है, जो आपको दिख भी रही होगी इस इमेज में। ठीक है, 520 किलोग्राम की 10.5 फुट ऊंची प्रतिमा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, चार सितंबर 2024 को नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री प्रहलाद जोशी ने 11 से 13 सितंबर 2024 के मध्य नई दिल्ली में आयोजित होने वाले किस अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के दूसरे संस्करण की घोषणा की?
यह है ग्रीन हाइड्रोजन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, ऑप्शन नंबर बी। तो ग्रीन हाइड्रोजन पर दूसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 11 से 13 सितंबर 2024 को नई दिल्ली के भारत मंडप में आयोजित किया गया। इस सम्मेलन का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया। ग्रीन हाइड्रोजन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। तो ये पंद्रह प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। देखिए, हर दिन की करंट अफेयर्स जो है इंपॉर्टेंट नहीं हो सकती, कुछ वीक की इंपॉर्टेंट होती है, कुछ दिनों की इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप किसी डेली करंट अफेयर्स की सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं तो उसका कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट ही प्रश्न बनते हैं। अब कुछ लोग डेली करंट अफेयर्स को पढ़ाते हैं, हर दिन की करंट अफेयर्स एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पोर्टेंट नहीं हो सकती, ठीक है। तो इन प्रश्नों पर एक नज़र रखिएगा। अब ज़्यादा से ज़्यादा करंट अफेयर्स के प्रश्नों का समायोजन करेंगे जो महत्वपूर्ण है, जिनके पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है।